बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से कल से बिहार में Matric की परीक्षा की शुरुआत की जा रही है और Matric की परीक्षा की शुरुआत से पहले ही कुछ बड़ा बदलाव bseb के द्वारा किया गया है। आपको बताएं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने समय सारणी में थोड़ा सा बदलाव कर दिया है। आपको बताएं कि अभी हाल ही में इंटरमीडिएट की परीक्षा समाप्त हुई है और इंटरमीडिएट की परीक्षा समाप्त होने के साथ ही साथ जब इंटरमीडिएट की परीक्षा की शुरुआत हुई थी तो शुरुआत के दिनों से ही बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से आयोजित इंटरमीडिएट की परीक्षा का प्रश्न पत्र Whatsapp पर परीक्षा शुरू होने के ठीक आधे घंटे पहले वायरल होने लगा था। इसी को देखते हुए समय सारणी में Matric की परीक्षा में बदलाव किया गया है। आपको बताएं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से Matric की वार्षिक परीक्षा कल से शुरू हो रही है। परीक्षा बाईस फरवरी तक दो पालियों में चलने वाली है। बोर्ड ने दूसरी पाली की परीक्षा का समय बदल दिया है। अब दूसरी पाली की परीक्षा एक पैंतालीस के स्थान पर दो बजे से शुरू होगी। इसके लिए परीक्षार्थी को एक तीस तक परीक्षा भवन में प्रवेश कर लेना होगा। इस बार बोर्ड में लड़कों से अधिक लड़कियां शामिल हो रही हैं। Matric परीक्षा में सोलह लाख सैंतीस हज़ार चार सौ चौदह परीक्षार्थी शामिल होंगे। इसमें आठ लाख इकतीस हज़ार दो सौ तेरह छात्राएं एवं आठ लाख छः हज़ार दो सौ एक छात्र दोनों पालियों में शामिल हो रहे हैं। पहले पाली में चार लाख सोलह हज़ार नौ सौ साठ छात्राएं हैं एवं चार लाख आठ हज़ार एक सौ इकसठ छात्र सहित आठ लाख पच्चीस हज़ार बारह परीक्षार्थी शामिल होने वाले हैं। बोर्ड ने इस परीक्षा के लिए अड़तीस जिलों में पंद्रह सौ केंद्र बनाए हैं। पहले दिन मैथ की परीक्षा होगी। दूसरी पाली में भी शामिल होने वाले परीक्षार्थियों की मैथ की भी परीक्षा होगी। समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कि पहली पाली की परीक्षा पहले से निर्धारित समय साढ़े नौ बजे से शुरू होगी। पहली पाली की परीक्षा बारह पैंतालीस में समाप्त होने पर परीक्षार्थियों को परीक्षा केंद्र से बाहर निकलने में समय लगने के कारण द्वितीय पाली की परीक्षा एक पैंतालीस से शुरू होने से परीक्षार्थियों को तीस मिनट पहले परीक्षा केंद्र में प्रवेश कराने की प्रक्रिया समाप्त की जा सकती है। इसी समस्या को देखते हुए छात्र हित में निर्णय लिया गया है कि Matric परीक्षा दो हज़ार तेईस की दूसरी पाली की परीक्षा में परीक्षार्थी अब एक पंद्रह की जगह डेढ़ बजे परीक्षा भवन में प्रवेश करेंगे। परीक्षा दो बजे पाँच पंद्रह में शाम तक चलेगी। प्रश्न पत्र पढ़ने और अन्य कार्यों के लिए बोर्ड ने अलग से पंद्रह मिनट का समय भी दिया है। जिन छात्र छात्राओं के एडमिट कार्ड में फोटो में अगर गड़बड़ी है या किसी अन्य की तस्वीर छप गई है तो छात्रों को पहचान पत्र के साथ परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा। छात्र Aadhaar card, PAN card, voter I D, passport, driving licence अथवा फोटोयुक्त बैंक का पासबुक लेकर परीक्षा केंद्र पर आ सकते हैं।
इसके साथ ही पहचान पत्र की छाया प्रति राजपत्री अधिकारी से सत्यापन कर परीक्षा केंद्र पर जमा करना होगा। मूल पहचान पत्र के साथ परीक्षार्थियों को स्वयं उपस्थित होना होगा। उन्होंने कहा कि केंद्र अधीक्षक चेहरे का मिलान कर परीक्षा में बैठने की अनुमति देंगे। इसके बाद ही छात्रों को ओ एम आर सीट व डाटा सहित उत्तर पुस्तिका उपलब्ध कराए जाएंगे। यदि किसी परीक्षार्थी का एडमिट कार्ड गुम हो गया है या भूल गया, घर पर छूट गया, तो ऐसी स्थिति में उपस्थित पत्रक में स्कैन कोड फोटो से मिलान कर रील रोल सीट से सत्यापित कर परीक्षा में बैठने की अनुमति दी जाएगी। परीक्षा संचालन में किसी प्रकार की समस्या के लिए जीरो छः सौ बारह बाईस बत्तीस दो सौ संतावन एवं जीरो छः सौ बारह बाईस बत्तीस दो सौ सत्ताईस पर कॉल कर सकते हैं। पटना में परीक्षा देने वाले छात्रों से अधिक छात्राएं इस बार शामिल होने वाले हैं। केवल सुई वाली घड़ी अथवा यूनिक I D जारी किया जाएगा। तो इस प्रकार से कल से मैट्रिक की परीक्षा की शुरुआत होने के साथ साथ भारी समय सारिणी में बदलाव किया गया है।